Hello friends, AK car facts के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने है hyundai की शानदार सब कॉम्पैक्ट एसयूवी venue और ये इसका SX वेरिएंट है। इसके ऊपर सिर्फ आपको एक वेरिएंट मिलेगा SX ऑप्शनल, और ये डीजल में है और इसकी एक्सो रूम प्राइस लगभग ग्यारह लाख बासठ हज़ार रुपये है। और ये अपने सेगमेंट में ब्रेजा, नेक्सॉन और X U V three double O से कम्पीट करती है और मुझे लगता है कि ये सबसे शानदार होने वाली है, क्योंकि इसके सेगमेंट में इसे गुड लुकिंग कार कोई और ज़्यादा नहीं दिखती है, क्योंकि इसमें आप फ्रंट का व्यू देख लें या पूरा साइड का व्यू देख लें या रियर का व्यू देख लें। तो एक बार हम इसका पूरा साइड का व्यू ही देख लेते हैं और इसके लेंथ वगैरह में अच्छे से चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें आपको उनतालीस सौ पंचानवे एम एम की लेंथ मिल जाती है और 1617 एम एम की हाइट मिल जाती है। और अगर हम व्हील बेस की बात करें तो लगभग 2500 एम एम का मिल जाता है, जो बहुत अच्छा खासा है और इस सेगमेंट में ये बहुत अच्छा खासा प्रेजेंट भी देता है। और इसका रोड प्रेजेंस तो बहुत ही शानदार है। जब इसका मैं फ्रंट का लुक आपको दिखाऊंगा तो आप कहें कि मतलब आपके मुंह से बस वाव निकलेगा। उसके बाद अगर हम चौड़ाई की बात करें इसमें, क्योंकि जैसे मैंने बोला कि इसका रोड प्रेजेंस बहुत शानदार है, तो इसमें आपको लगभग 1770 एम एम का विड्थ मिल जाती है और ये रेड कलर में तो बहुत ही शानदार लगती है। और जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक न्यू इसका मेंबर आ गई है, इस फैमिली में एक न्यू गाड़ी भी ऐड हो गई है, ये है ग्रैंड आई टेन नियोस और ये अभी न्यू फेस लिफ्ट ही आया है इसका। तो इसका हमने वीडियो पहले ही बना के अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने नहीं देखा तो उसको देख सकते हैं। इसमें आपको कुछ इस टाइप की पूरी तरह से रिमोट की मिल जाती है, जिससे आप कार को लॉक कर लेंगे, अनलॉक कर लेंगे, बूट ओपन कर लेंगे और होल्ड करके आप कार को स्टार्ट भी कर सकते हैं। तो इसमें आपको दोनों ही की स्मार्ट मिल जाती है। उसके बाद आप इसका पूरा फ्रंट का व्यू देखिए, बहुत ही शानदार लगता है। जैसे पहले लोग कहते थे कि इसका फ्रंट का लुक तो ठीक ठाक है, अच्छा है, लेकिन रियर के व्यू में थोड़ी सी लोगों की शिकायत रहती थी, लेकिन ये सारी कमी hyundai ने दूर कर दी है और सभी लोगों की सुन भी ली है। तो इसमें चाहे आप, आप फ्रंट का व्यू देख लें या रियर का व्यू देख लें, दोनों ही बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं फ्रंट व्यू की, तो आपकी सबसे पहले नज़र जाएगी इसके लोगों पर, जो पहले आपको लाइट क्रोम में मिलता था, अभी ये डार्क क्रोम में दे दिया गया है। और एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि इसमें आपको जो इसकी फैमिली की दूसरी कार है अल्कजार, उसी टाइप से इसमें ग्रिल दे दी गई है। ऐसा लगता है कि बस अल्कजार को थोड़ा सा छोटा कर दिया गया है और ये ग्रिल बहुत ही शानदार लगती है। स्क्वायर टाइप की इसमें ये छोटे-छोटे से ब्लॉक बने हुए हैं जो बहुत शानदार लगते हैं और ये पूरे मतलब डार्क क्रोम में ही दिए गए हैं। और यहीं साइड में आपको हेडलैम्प यूनिट मिल जाता है और इसमें आपको एलईडी का वाइट लाइट का पूरा सेटअप मिल जाता है। और यही साइड साइड में ये पूरा स्क्वायर शेप में ही आपको एलईडी का डीआरएल मिल जाते हैं। और ऊपर आप देखेंगे छोटे-छोटे से आपको ये पूरी सेटिंग मिल जाती है, ये डीआरएल टाइप के ही जलती हुई दिखती है, जो बहुत शानदार लगती है और इसमें आपको बल्ब भी मिल जाते हैं। अब आप थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो एक चीज़ नोटिस करेंगे कि इस गाड़ी से फॉग लैंप रिमूव कर दिए गए हैं और उसी की जगह पे ये एक पट्टी जाती हुई दिखती है चौड़ी सी, और उसी में स्पेस है जिससे हवा अंदर जाती है और इंजन कूल रहता है। और इसमें आपको एक सौ पंचानवे एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है, जो अच्छा खासा है। तो ये तो हो गई इसके पूरे फ्रंट व्यू की कहानी। एक बार आप पूरी अच्छी तरह से देखिए, सच में ये बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद आप बोनट में देखेंगे तो ये कर्व टाइप की डिज़ाइन दी, दे दी गई है और यहीं ऊपर आपको वाइपर मिल जाता है और डिफॉगर मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करी गई हैं क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट है, मतलब टॉप एंड से एक वेरिएंट ही नीचे है, इसके ऊपर सिर्फ आपको ऑप्शनल मिलता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें प्रोवाइड करी गई हैं। उसके बाद आप टायर साइज़ देखेंगे तो इसका एलॉय व्हील का डिज़ाइन भी पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। हालांकि पहले भी अच्छा लगता है और अब थोड़ा सा और अच्छा कर दिया गया है। और इसमें आपको सोलह इंच के टायर मिल जाते हैं और ये पूरी ब्लैक क्लैडिंग मिल जाती है ऊपर, जो अच्छी लगती है। और ये चारों तरफ ही आपको मिल जाती है, पूरी कार में ये घूमती रहती है। जो देखने में ये रेड कार है तो थोड़ा सा और अच्छा लगता है, रेड और वाइट में ये बहुत ही शानदार लगती है। उसके बाद आप यहाँ पे ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे ओ आर बी एम मिल जाता है और इसी में आपको एक छोटा सा टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। और ये नीचे भी ये पूरा मैट ब्लैक फिनिश में मिल जाता है, जो देखने में अच्छा लगता है। और बॉडी कलर में ही आपको डोर हैंडल मिल जाते हैं। और आप विंडो एरिया देखेंगे तो आपको ब्लाइंड स्पॉट देखने में कहीं भी नज़र नहीं आएगा, अच्छा खासा आपको एरिया मिल जाता है। और ये एक विंडो एरिया के नीचे एक पट्टी मिल जाती है, जैसे आपको आई ट्वेंटी वगैरह में क्रोम कलर की मिलती है, अगर वो चीज़ ऐड कर दी जाती तो और भी अच्छा लगता। अब यहाँ से आप एक बार पूरा इसका साइड का व्यू देख लीजिए, जो देखने में अच्छा लगता है और अपने सेगमेंट में ये सबसे शानदार कार लगती है, देखने में तो बहुत ही ज़बरदस्त है। और ऊपर ही यहाँ पे आपको रूफ रेल मिल जाते हैं और ये प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल तो नहीं कह सकते आप इसको, बस फैंसी टाइप के हैं, डिज़ाइन के लिए दिए गए हैं। और पीछे भी आपको सोलह इंच का ही व्हील मिल जाता है। आगे आ तो आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, लेकिन पीछे आपको ड्रम ब्रेक ही दिए गए हैं। तो जैसे मैं बोल रहा था कि आप एक बार इसका पीछे का भी व्यू देखेंगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। जैसे इसका फ्रंट व्यू है ना तो इसका मतलब पीछे का व्यू तो और भी ज़्यादा शानदार लगता है। बहुत लोगों की शिकायत रहती थी, मैंने सुना था कि गाड़ी तो ये बहुत शानदार है लेकिन इसका पीछे का व्यू अच्छा नहीं लगता। तो आप देखिए इसमें एक कनेक्टेड लाइट मिल जाती है, पूरा टेल लैंप को कनेक्ट करती हुई। ऊपर आप देखेंगे तो ये शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, यहाँ पे वाफर मिल जाता है, ये आपको मिल जाता है हाई स्टॉप माउंटेन लैंप और डिफॉगर मिल जाता है और वाइपर भी मिल जाता है। और वाइपर आपको सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट में ही मिलेगा, तो अगर आपको वाइपर दिख जाए तो समझ लीजिए कि ये टॉप एंड वेरिएंट ही है। नीचे यहाँ पे आपको पूरा और क्रोम की बैजिंग मिल जाती है और उसी के नीचे क्रोम में ही venue लिखा हुआ मिल जाता है। और यहीं साइड में आपको एस एक्स की बैजिंग मिल जाती है, जिससे पता चलता है कि टॉप एंड वेरिएंट है। अब आप इसका टेल लैंप का पूरा डिजाइन देखिए, ऊपर आपको पूरा पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाता है, ग्लोसी टाइप में ये पूरा कनेक्ट करता हुआ मिल जाता है, यानी एक टेल लैंप से लेकर दूसरे लैंप तक की ये पूरा कनेक्ट रहता है। और रात के टाइम में जब ये ऑन रहता है ना अंधेरे में तो बहुत ही शानदार लगता है। तो इसके डिज़ाइन में आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा और इसकी लाइट भी बहुत तेज़ है, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ डिज़ाइन के लिए दिए गए हैं, इनकी विजिबिलिटी बहुत अच्छी है। उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो यहीं पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और वाइट लाइट में आपको रिवर्स पार्किंग लैंप भी मिल जाता है। और यहीं पे आपको ये ब्लैक पट्टी मिल जाती है नंबर प्लेट की जगह पे, जैसे आपको आगे मिलती थी उसी टाइप की आपको पीछे भी मिल जाती है। और यहीं पे सिल्वर स्केटिंग भी आपको मिल जाती है जो देखने में, और इसका तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसमें आपको एक सौ पंचानवे एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। तो ये तो हो गई पूरे रियर व्यू की कहानी। जो रियर व्यू में आपको चीज़ें मुझे नहीं लगती कि कोई ऐसी है कि जो आपको पसंद नहीं आएगी, क्योंकि इसको बहुत अच्छी तरह से डिज़ाइन किया गया है। अब हम एक बार इसका बूट ओपन करके देखते हैं और यहीं पे आप देखेंगे तो रिवर्स में कैमरा भी दिया गया है, जैसे आप नीचे दिखाता हूँ मैं आपको एक बार, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये कैमरा दिया गया और इसी के साइड में ही एक सेंसर दिया गया जिसको आप पुश करके ओपन कर सकते हैं। और जैसे ही आप ओपन करेंगे तो कैमरा आपका गेट के साथ ही ऊपर आ जाता है बूट के। और इसमें आपको अच्छा खासा साढ़े तीन सौ लीटर का बूट स्पेस में मिल जाता है, जिसमें आपके दो तीन बड़े साइज के बैग तो आराम से बैठ जाएंगे। और इसी में आपको बूट लैम्प भी मिल जाता है और पीछे शायद ये बूफर वगैरह भी मिल जाता है, देखना पड़ेगा ये। तो ये सारी चीज़ें करी गई हैं। और ये सीट की अगर मैं बात करता हूँ तो सीट भी सिक्सटी फोर्टी में है। और यहाँ पे हम नीचे देखेंगे तो पंद्रह इंच का स्पेयर व्हील भी मिल जाता है। और इसी के अंदर ये टूल किट वगैरह सारी चीज़ें रखी गई हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको बूट स्पेस में मिल रही हैं, ऐसी कोई कमी नहीं है बूट स्पेस में भी आपको। और ऊपर आपको यहाँ पे मतलब पार्सल ट्रे भी मिल जाता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि सिक्सटी फोर्टी, तो ये आप अपने हिसाब से इसको बूट को और भी ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा सामान है तो इसको आप चाहो तो फोर्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट अपने हिसाब से आप इसको फोल्ड करके इसमें बूट को इंक्रीज कर सकते हैं। यहीं पे आपको बूट हैंडल भी मिल जाता है, लेकिन मैंने आज तक किसी को हैंडल को पकड़ के बूट को बंद करते हुए नहीं देखा। सभी लोग ऐसे ही आसानी से उसको ऊपर पकड़ के बंद कर देते हैं। तो ये तो हो गई पूरे बाहर की कहानी, लेकिन एक चीज़ मैं गारंटी के साथ कहूँगा कि अपने सेगमेंट की ये सबसे ज़्यादा गुड लुकिंग कार है। तो चलिए अब हम एक बार अंदर भी देखते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करी जा रही हैं। तो यहीं पे आपको सेंसर मिल जाता है जिसको आप टच करके इसका डोर ओपन कर लेंगे। तो सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके डोर ट्रिम में, जो ब्लैक एंड वाइट में दिया गया है, जो हैंडल साइड में यहाँ पे छोटा सा दिया गया है वो पूरा लाइट कलर में दिया गया है और पूरा ही आपको थीम ब्लैक कलर में मिलता है, जो देखने में अच्छा लगता है। और इसका टेक्सचर भी देखेंगे तो ये पूरा हार्ड प्लास्टिक में है और इसमें छोटे-छोटे से डिज़ाइन देखने को मिलते हैं और ये पूरा आपको क्रोम पे ही मिल जाता है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको ट्विटर भी मिल जाता है। इसमें आपको चार स्पीकर और दो ट्विटर दिए गए हैं। थोड़ा सा आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे ओ आर बी एम को एडजस्ट करने के स्विच दिए गए हैं और पावर विंडो के बटन दिए गए हैं। और ड्राइवर साइड आप वन टच अप डाउन भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें, क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट है तो ये सारी चीज़ें मिलनी चाहिए। और ये जो पूरा वाइट एरिया दिख रहा है, यहाँ पे लाइट का पूरा टेक्सचर दिख रहा है लाइट कलर में, तो वो पूरा आपको सॉफ्ट टच में मिल जाता है। और इसमें आपको एक लीटर की बॉटल तो आराम से बैठ जाएगी। और यहीं पर स्पीकर की प्लेसिंग भी दी गई है। तो इसका स्पीकर भी, म्यूजिक सिस्टम भी इसका बहुत अच्छा है। और जैसे मैंने बताया कि दो ट्विटर और चार स्पीकर आपको मिल जाते हैं। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसकी सीट में, तो ये पूरी फैब्रिक में है, कुशनिंग इसकी बहुत शानदार है। और एक जो सबसे शानदार चीज़ है इसमें, तो इसमें आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं और कुशनिंग तो बहुत शानदार है ही है। hyundai की किसी भी कार में आप बैठ जाओ आपको लग्जरी फील ज़रूर होगी। और ये दोनों साइड की ये जो बकेट टाइप की सीट दी गई है, ये आपको मतलब जकड़ के रखती है, पकड़ के रखती है। तो अगर आप कितनी भी दूरी का सफ़र करते हैं और ड्राइव करते हैं तो आपको थकावट महसूस नहीं होती। और सीट में आपको हाइट और रिक्लाइन दोनों ही एडजस्ट करने के ऑप्शन दिए गए हैं, ये अच्छी बात है। और इसके टॉप एंड वेरिएंट में एस एक्स ऑप्शनल में आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। और इसकी सीट सच में बहुत अच्छी है, अगर आपने नहीं बैठा है तो टेस्ट ड्राइव लेके इसमें बैठ के आप ये सारी चीज़ें फील कर सकते हैं। आप सच में बोलेंगे कि इसकी सीट बहुत शानदार है।
उसके बाद आप इसका पूरा डैशबोर्ड देख, देखेंगे तो बहुत ही शानदार, बहुत ही लग्जरी टाइप का इसका डैशबोर्ड लगता है और पूरा फ्यूचरिस्टिक डिजाइन लगता है। डार्क ग्रे और लाइट का डुअल टोन का जो डिजाइन दिया गया है जो देखने में बहुत अच्छा लगता है। ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे डैशबोर्ड में चिकने टाइप की प्लास्टिक यूज करी गई है और यहाँ पे आपको टेक्सचर टाइप का दिया जाता है। और एसी नॉब के चारों तरफ आपको ये सिल्वर साटिन दिया जाता है जो थोड़ा सा प्रीमियमनेस में और भी ज़्यादा चार चाँद लगा देता है। और इसका एसी नॉब का डिजाइन भी बहुत अच्छा है। और यहीं पे आप देखेंगे तो इसमें आपको स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है इंजन को, क्योंकि इसमें आपको पूरी तरह से स्मार्ट की मिल जाती है और नीचे ही आपको ये एबीसी पैडल मिल जाते हैं और साइड में ही आपको डेड पैडल भी मिल जाता है। तो लग्जरी चीज़ों का भी ध्यान रखा गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करी जा रही हैं। अब हम एक बार सीट के ऊपर बैठ के देखते हैं कि हमें क्या फील होता है। तो सीट इसकी सच में बहुत शानदार है, कुशनिंग वाली है। अगर आपको भरोसा नहीं है तो शोरूम में आप विजिट करके ये सारी चीज़ें आप फील कर सकते हैं। सीट में बैठने के बाद सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके स्टीयरिंग व्हील में, जो पूरी तरह से लेदर रैप किया गया है। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसके लोगों पर जो छोटा सा मिलता है और ये क्रोम पे दिया गया है। लेफ्ट साइड आपको पूरा इंफोटेनमेंट सिस्टम का कंट्रोल मिल जाता है और राइट साइड में आपको क्रूज का कंट्रोल मिल जाता है। और यहीं पे साइड में आपको ये पूरा सिल्वर साटिन में मिल जाता है और ये फ्लैट बॉटम टाइप का डिजाइन दिया गया है जो देखने में प्रीमियम लगता है और इसी टाइप से आपको क्रेटा में भी मिल जाता है। और सामने आप देखेंगे तो ये पूरी तरह से डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है और यहाँ इधर साइड आपको वाइपर के कंट्रोल मिल जाते हैं और इधर राइट साइड आपको पूरी तरह से हेडलैम्प यूनिट को कर, कंट्रोल करने के पूरे ऑप्शन मिल जाते हैं और ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक पूरी तरह से चीज़ें मिल जाती हैं। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसकी म्यूजिक सिस्टम पे, तो यहाँ पे आपको आठ इंच का एच डी डिस्प्ले मिल जाता है जिसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले सपोर्ट करता है और इसकी विजिबिलिटी भी बहुत अच्छी है। और दोनों ही साइड आपको एसी नॉब मिल जाते हैं और एसी नॉब के चारों तरफ आपको ये सिल्वर साटिन टच मिल जाता है, ये लाइन मिल जाती है जो इसकी प्रीमियमनेस में चार चाँद लगा देती है। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे देखेंगे तो ये छोटे-छोटे से आपको वन टच बटन दिए गए हैं जिसका आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से यूज कर सकते हो। और नीचे ही आपको यहाँ पे टिकटॉक का हज़ार बटन मिल जाता है और उसके नीचे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है और ये फुली ऑटोमेटिक है। और इसमें आपको ये जो बटन दिए गए हैं सर्कल टाइप में, ये देखने में बहुत प्रीमियम लगते हैं और ये बीच वाले में तो आपको छोटा सा डिस्प्ले भी मिल जाता है। और नीचे ही आपको यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग मिल जाता है और उसी के ऊपर ये सी टाइप में आपको चार्जिंग मिल जाती है। और ये डीजल गाड़ी है तो six speed manual gear box मिल जाता है और नीचे आपको ये पूरा लेदर रैप मिल जाता है और साइड साइड में आपको सिल्वर साटिन मिल जाता है। हैंड ब्रेक में ये छोटा सा नॉब मिल जाता है क्रोम में और आर्म रेस्ट आपको पूरी तरह से सॉफ्ट मिल जाता है। उसके बाद आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे मैनुअल I R V M मिल जाता है, इसको आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से सेट कर सकते हैं डे नाइट में। और उसी के ऊपर कैबिन लाइट मिल जाती है और ये दोनों ही लाइट्स वाइट लाइट हैं तो जब ऑन रहती हैं तो बहुत अच्छी लगती हैं। और क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट है तो इसमें आपको सनरूफ का भी ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप इसको ऑन कर सकते हैं। और आप टिकट होल्डर देखेंगे तो यहाँ पे आपको को ड्राइवर साइड आपको वैनिटी मिरर भी मिल रहा है, लेकिन ड्राइवर साइड आप देखेंगे तो इधर भी शायद मिलना चाहिए, टॉप एंड वेरिएंट है तो, लेकिन यहाँ साइड आपको नहीं मिल रहा है, सिर्फ आपको को ड्राइवर साइड ये चीज़ें मिल रही हैं। लेकिन एक चीज़ मुझे मिसिंग लग रही है कि इस वेरिएंट में आपको सनग्लास होल्डर भी ज़रूर मिलना चाहिए था। यहाँ पे आप पूरा सनरूफ को ओपन कर सकते हैं, जैसे यहाँ और यहाँ पे आपको माइक भी मिल रहा है, ये मिस हो गया था तो इसको मैं ब्लेंड को हटा देता हूँ एक बार। तो ये देखिए कि इसमें अच्छा खासा डिसेंट साइज का आपको सनरूफ मिल रहा है, बहुत ज़्यादा बड़ा तो नहीं है लेकिन ठीक है, जिससे बाहर निकल के आप फोटो वगैरह क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको ड्राइवर साइड का पूरा डैशबोर्ड देखेंगे तो ये पूरा डार्क में ही दिया गया है और हार्ड प्लास्टिक और इसमें छोटे छोटे से टेक्सचर दिए गए हैं। लेकिन ये जो नीचे स्पेस है ये बहुत प्रैक्टिकल है। यहाँ पे आप अपना पर्स और कॉइन्स और मोबाइल वगैरह रख सकते हैं और कूल्ड ग्लव बॉक्स भी मिल जाता है और इसका भी साइज़ अच्छा है, इसमें आप अपने ज़रूरत के डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हैं। और इसमें आपको दो स्टैंडर्ड एयरबैग्स मिल जाते हैं, लेकिन जो एस एक्स ऑप्शनल है उसमें आपको सिक्स स्टैंडर्ड एयरबैग्स मिल जाते हैं। को ड्राइवर साइड का पूरा गेट देखेंगे तो यहाँ पे कुछ चेंज नहीं है, लेकिन आप कुशनिंग देखेंगे इसकी सीट की तो बहुत ही शानदार है। इसमें बहुत आरामदायक आपको सीट मिल रही है, जो मैं दो तीन बार बोल चुका हूँ। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे अभी कोई चीज़ मिस हो रही है। तो अगर कुछ मिस हो रहा हो तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना, तो हो सकता है कि मुझे भी उसके बारे में नॉलेज ना हो। तो मैं गेट को ओपन करता हूँ तो ये सारा तो आपका आगे का हो गया, केबिन का पूरा स्पेस हो गया, सारी चीज़ें हो गई, मैंने बता दी, पूरा माहौल फिट हो गया आगे का। अब हम देखते हैं कि हमें पैसेंजर साइड क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये भी आपको बॉडी कलर में डोर हैंडल मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको कोई सेंसर वगैरह प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है। अब ये वाला आप डोर ट्रिम देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा, उसी टाइप से कलर थीम करी गई है। यहाँ पे डुअल टोन में ये चीज़ें दिख रही हैं और पीछे आपको स्पीकर भी मिल जाता है और बॉटल होल्डर भी मिल जाता है और ये डोर ओपनर भी आपको मिल जाता है और ये सिंगल इंडिविजुअल पावर विंडो का बटन मिल जाता है। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी जो पीछे मेन है इसकी सीट। इसकी सीट तो मैंने बताई दी कि बहुत शानदार है और पीछे आपको ये एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल रहा है जो आपके आराम को और भी शानदार बना देता है। और इसमें आपको बीच में एक आर्मरेस्ट मिल जाता है और इसकी आप कुशनिंग देखिए और इसमें आपको थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा मिल जाता है। तो अगर आपकी हाइट सिक्स फीट की भी है तो आपको कोई इशू नहीं आएगा। और इसके स्पेस की तो बात ही मत करो, अच्छा खासा अंदर स्पेस आपको मिल जाता है। तो एक बार मैं कार के अंदर बैठ के देखता हूँ कि हमें इसमें मतलब प्रैक्टिकल क्या क्या चीज़ें हैं। अगर आप पीछे बैठेंगे तो सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके एसी इवेंट में, जो देखने में बहुत प्रीमियम लग रहे हैं। चारों ही तरफ आपको सिल्वर सार्टिन मिल जाता है और नीचे आपको मोबाइल चार्जिंग के कंट्रोल मिल जाता है सी टाइप। अब आप यहाँ पे एक बार पूरा स्पेस देखिए, अच्छा खासा आपको लेग रूम मिल जाता है। और अगर आप पूरा डोर देखेंगे तो सभी डोर इसी टाइप से दिए गए हैं, उसी टाइप से डिज़ाइन किए गए हैं। अगर आप पीछे बैठते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से आपको पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन दिखेगा, जो डुअल टोन में बहुत ही प्रीमियम लगता है। और यहीं पे ऊपर आपको एक केबिन लाइट मिल जाती है, आपको इसमें तीन लाइट मिल जाती हैं, दो आगे और एक पीछे। और डोर हैंडल यहाँ पे मिल जाते हैं, सनरूफ मिल जाता है, लेकिन एक ही चीज़ मिसिंग है, अगर सनग्लास होल्डर और मिल जाता तो मज़ा आ जाता। और यहीं पे आपको सीट बेल्ट मिल जाता है, तो अगर आप ड्राइविंग करते हैं तो ड्राइवर और को ड्राइवर दोनों लोगों को ही सीट बेल्ट जरूर बांधना चाहिए। ये तो हो गई अंदर और बाहर के डिजाइन की पूरी कहानी। अब हम एक बार इसके इंजन की बात करते हैं तो इसमें हमें चौदह सौ तिरानवे सीसी का डीजल इंजन मिल जाता है, जिसमें हमें अंठानवे बी एच पी की मैक्सिमम पावर और दो सौ चालीस एन एम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। और ये फोर सिलेंडर इंजन है और फिक्स स्पीड के मैनुअल गियर बॉक्स के साथ आता है,
जिसपे 16 के एम पी एल का माइलेज क्लेम किया जाता है। अब एक बार आप इस कार का पूरा फ्रंट का लुक देखिए जो बहुत ही शानदार लगता है। और इसमें आप चाहे साइड का लुक देखें या रियर का लुक देखें, फ्रंट का और रियर का लुक तो बहुत ही प्रीमियम टाइप से किया गया है। इसमें डिजाइन से रिलेटेड आप कोई भी इशू नहीं निकाल सकते।
आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अभी कर देना। Thank you.